अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर से हम human skeleton के टॉपिक को स्टार्ट कर रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हम बोन की कंपोजिशन और स्ट्रक्चर को स्टडी कर चुके हैं। इसके साथ साथ हमने कार्टिलेज की स्ट्रक्चर और कंपोजिशन को भी देख लिया है। सो बोन और कार्टिलेज मिलकर हमारा skeleton बनाते हैं, राइट। सो हमने कंपोजिशन तो देख ली है कि बोन की कंपोजिशन क्या होती है या skeleton की कंपोजिशन क्या होती है। अब हम देखेंगे कि skeleton जो हमारा होता है, जिसे हम फ्रेमवर्क भी बोलते हैं, <clears throat> उसके अंदर कौन कौन सी बोन किस लोकेशन में किस शेप में मौजूद होती है और उनका सेपरेटली फंक्शन, उन बोन्स की बेसिकली फंक्शन क्या होते हैं। सो, सबसे पहले ओवरऑल फंक्शन देख लेते हैं skeleton का क्या होता है। आ, सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन skeleton का ये होता है कि ये skeleton हमारी बॉडी के जो वाइटल ऑर्गन्स हैं उन्हें प्रोटेक्शन देता है। यानी रिब के अंदर हार्ट मौजूद है, लंग्स मौजूद है, इनको प्रोटेक्ट कर रहा है हमारी रिब जो कि एक skeleton है। इसी तरीके से skull के अंदर ब्रेन मौजूद होता है, बहुत वाइट वाइटल ऑर्गन है और skull ब्रेन को प्रोटेक्शन दे रहे हैं। सो वाइटल ऑर्गन की प्रोटेक्शन skeleton कर रहा होता है, राइट। इसके अलावा skeleton मूवमेंट में हेल्प करता है मसल्स के साथ मिलकर, और इसके अलावा सपोर्ट देता है हमारी बॉडी को, हम विस्टैंड कर सकते हैं, खड़े हो सकते हैं। और इसी skeleton के इर्द गिर्द जो मसल्स हैं और हम कह सकते हैं जो गोश्त होता है वो इसके इर्द गिर्द अटैच रहता है। अगर skeleton ना हो तो गोश्त की कोई शेप ना बने। सो शेप, सपोर्ट, ये सारे फंक्शंस भी आ जाते हैं। इसके अलावा skeleton बोन है तो बोन Calcium और फास्फोरस की जो कंसंट्रेशन है उसे भी मेंटेन रखती है, राइट। बोन से Calcium टूट कर ब्लड में जाता है अगर ब्लड में Calcium की कमी हो जाती है। और इसके अलावा बोन के अंदर आपको फ़ैट की स्टोरेज भी मिलेगी। इसके अलावा बोन के अंदर Blood cells की प्रोडक्शन भी होती है। सो डिफरेंट फंक्शंस हैं, बहुत सारे variety of function human skeleton perform कर रहा होता है। तो चलें स्टार्ट करते हैं human skeleton को। जो हमारा skeleton होता है, ह्यूमन का skeleton, उसे दो सेक्शंस में डिवाइड किया गया है, ग्रुप किया गया है दो सेक्शन में। जो सेंटर वाला पोर्शन है ना skeleton का, जो सेंटर वाला पोर्शन है उसे axial skeleton का नाम दिया जाता है। और axial skeleton में हमारे पास skeleton के skull, Vertebral column और रिब वाले पोर्शंस आ जाते हैं। सो axial skeleton किस चीज़ से मिलकर बना है? Skull, Vertebral column और Ribs, यानी जो सेंटर वाला पोर्शन है। Skull आ गया, ठीक है, फिर Vertebral column जिसे रीढ़ की हड्डी या बैकबोन भी कहा जाता है, और फिर रीढ़ की हड्डी के इर्द गिर्द ही Ribs मौजूद होती हैं। ये हमारा axial skeleton बनाती हैं। इसके अलावा जो बाकी skeleton आ जाता है, बाकी जितना भी skeleton है उसे Appendicular skeleton कहा जाता है, यानी Extremities हैं जो axial skeleton से निकलता है। सो इसमें हमारे पास Pectoral girdle आ जाता है विद फोर आर्म्स, यानी ये शोल्डर की हड्डियाँ और ये फोर लिम्स, फोर आर्म्स, ये फोर लिम्स हम इन्हें बोलते हैं, ये सारी बाजू की हड्डियाँ आ गई। फिर Pelvic girdle और हाइंड लिम्स आ जाती हैं, यानी जो हिप बोन होती है और फिर उसके बाद ये जो टांगें हमारी आ जाती हैं, ये अपेंडिक Appendicular skeleton के अंदर आ जाती हैं। सो, आज के इस लेक्चर के अंदर हम Axial skeleton को स्टडी करेंगे और axial skeletal skeleton में भी स्पेशली skull को देखेंगे, फिर अगली वीडियो के अंदर Vertebral column और फिर अगली वीडियो के अंदर Ribs. और इस वीडियो के, इस वीडियो में क्योंकि हम skull को फोकस करेंगे तो skull की एक एनिमेशन भी आपको मैं दिखाऊंगा, क्योंकि ये हड्डियाँ जो हैं इस तरीके से लेक्चर के ज़रिए आपको कम्प्लीटली समझाना बहुत मुश्किल है। सो इसकी एनिमेशन भी एंड पर हम एक देखेंगे ताकि आपको मज़ीद क्लेरिफाई हो जाए। सो चलें सबसे पहले देखते हैं Axial skeleton में skull. Skull के अंदर आप जानते हैं ब्रेन मौजूद होता है जो बहुत वाइटल ऑर्गन है और इसकी प्रोटेक्शन skull कर रहा होता है। इसके अलावा skull से हमारे माउथ को एक शेप मिलती है, हम बोलने के काबिल बनते हैं और डिफरेंट फंक्शंस आ जाते हैं। Skull के अंदर टोटल, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि हमारी body के अंदर जो टोटल बोन्स हैं, नंबर ऑफ बोन्स हैं, वो 206 हैं, यानी 206 हड्डियां ह्यूमन के अंदर मौजूद होती हैं, ह्यूमन एडल्ट के अंदर। जब बच्चा पैदा होता है, ह्यूमन का जब बच्चा पैदा होता है तो डिफरेंट बुक के अंदर डिफरेंट रेफरेंसेज हैं। कहा जाता है कि 300 टू 350 बोन्स बच्चे के अंदर मौजूद होती हैं, यानी बच्चे के अंदर बोन्स ज़्यादा होती हैं और वो बोन्स मिलकर बनी होती हैं कार्टिलेज से। Most of the bones cartilage से मिलकर बनी होती हैं और कार्टिलेज आप जानते हैं थोड़ा फ्लेक्सिबल होता है, यानी कार्टिलेज की बोन कैसी होगी, जो थोड़ी फ्लेक्सिबल बोन होगी। इसका फ़ायदा क्या होता है कि जब बच्चे की डिलीवरी हो रही होती है तो बच्चे की सर की जो बोन होती हैं वो कार्टिलेज से मिलकर बनी होती हैं, जिसकी वजह से वो डिलीवरी के टाइम आराम से आसानी के साथ निकल सकता है। अगर बोन हो तो बोन फ्रैक्चर हो सकती है और माँ के लिए भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़देह प्रोसेस होगा। सो इसका फ़ायदा डिलीवरी में माँ को भी होता है और बच्चे को भी होता है। और बर्थ के टाइम ये बोन्स की नंबरिंग जो है ज़्यादा होती है और जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है तो कुछ बोन्स आपस में मर्ज हो जाती हैं, जुड़ जाती हैं और एडल्टहुड या थोड़ा सा भी बड़ा जब बच्चा होता है तो उसकी हड्डियाँ जोड़कर 206 रह जाती हैं। ये आपने याद रखना है एमसीक्यूज़ के लिए। ओके, skull की तरफ चलते हैं। Skull में 28 टू 29 बोन्स होती हैं, यानी एक बोन होती है जिसे समटाइम गर्दन के अंदर शामिल किया जाता है और समटाइम skull के अंदर शामिल किया जाता है, जिसे हायोइड बोन कहा जाता है। सो अगर आप इसे skull में डालते हैं तो 29 बोन्स हो जाएंगी skull की। अगर आप नेक रीजन में डालते हैं तो ये फिर हम कहेंगे कि skull की 28 बोन्स हैं। सो इस अकॉर्डिंग चलते हैं क्योंकि डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट लिखा होता है, फिर स्टूडेंट पूछते रहते हैं। सो आपकी बुक के अंदर जो भी नंबरिंग लिखी, लिखी हुई है आप एमसीक्यूज़ या पेपर में वही आपने याद रखना है। ओके, skull के अंदर तीन मेजर रीजन्स हैं जहाँ पर आपको हड्डियाँ देखने को मिलेंगी। क्रेनियम रीजन यानी जो आपका सर वाला ऊपर वाला पोर्शन है, फिर फेशियल रीजन ये जो फेस वाला पोर्शन है, फिर ईयर, ईयर के अंदर भी आपके कान के अंदर भी बोन्स मौजूद होती हैं। सो सबसे पहले देख लेते हैं क्रेनियम के अंदर कितनी बोन्स हैं और कौन सी बोन्स हैं। क्रेनियम के अंदर 8 बोन्स होती हैं, फेशियल रीजन के अंदर आपको 14 बोन्स मिलेंगी और ईयर के अंदर आपको 6 बोन्स मिलेंगी। सो सबसे पहले क्रेनियम रीजन की बोन्स को देख लेते हैं।
क्रेनियम जैसे कि सर वाला पोर्शन है और इसके अंदर ब्रेन मौजूद होते हैं, और अगर आपको ब्रेन याद हो तो ब्रेन के डिफरेंट पोर्शंस होते हैं। जो सेरिब्रम होता है उसको हम बोलते हैं कि प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स होता है, ठीक है। फिर लोब्स होती हैं, temporal lobes, parietal lobes, occipital lobe, ये सारी लोब्स ब्रेन के अंदर मौजूद होती हैं। अगर आपको वो याद है तो आपको ये आसानी से याद होगा, अगर नहीं याद फिर भी मैं आपको बताता हूँ। जो ब्रेन, सॉरी, जो skull का फ्रंट वाला पोर्शन है, ये जो फ्रंट वाला पोर्शन है, यहाँ पर ये वाली जो हड्डी है इसे फ्रंटल बोन कहा जाता है, ठीक है। ये कौन सी हड्डी है? फ्रंटल बोन। और इसकी अगर हम नंबरिंग करें तो ये सिंगल बोन होती है, यानी कि इसे हम वन से रिप्रेजेंट कर देते हैं। ये एक ही बोन होती है human skull में फ्रंट पर। ओके, फिर ज़रा सा पीछे आ जाते हैं तो यहाँ पर एक लाइन सी लगी होती है जो सेंटर से सेपरेट कर रही होती है ब्रेन को, सॉरी skull को, अगेन मैं ब्रेन बोल देता हूँ, जो skull को सेपरेट कर रही होती है। अच्छा, ये जो ग्रूव से होते हैं ना, या जो सेंटर लाइन सी होती हैं जो skull की डिफरेंट हड्डियों को सेपरेट कर रही होती हैं, इन्हें सूटर्स कहा जाता है, ठीक है। लेट्स से ये एक लाइन है जो सेपरेट कर रही है एक पोर्शन को दूसरे पोर्शन से, इसे सूटर कहा जाता है। और डिफरेंट नेमिंग होती है, उसमें अगर चले गए तो आपको ये जो मैं समझा रहा हूँ ये भी आपको समझ में नहीं आएगा। बस सिंपली आपने याद रख देना है कि ये जो सेपरेशन लाइंस होती हैं और ये आपको skull के अंदर देखने को भी मिलती हैं, जो एक पोर्शन को दूसरे पोर्शन से अलग करती हैं, इन्हें सूटर्स कहा जाता है, ठीक है। सो यहाँ पर अगर बैक आते हैं तो ये वाली जो हड्डी आ जाती है इसे पेराइटल skull बोन कहा जाता है, ठीक है। और ये दोनों साइडों पर होती है, यानी ये यहाँ से, से भी सेपरेट होती है, ठीक है, ये ऊपर वाले रीजन से सेपरेट होती है। सो एक इस साइड पे आ गई, एक इस साइड पे, यानी अगर सेंटर से देखें यहाँ पर इस साइड भी पेराइटल बोन है, इस साइड भी पेराइटल बोन है। सो इसको मैं नंबरिंग दे देता हूँ, ये टोटल कितनी है, दो हैं हमारे सर के अंदर। फिर पीछे एक बोन आ जाती है, ये सिंगल ही होती है यहाँ पीछे, इसे ऑक्सीपिटल बोन कहा जाता है और ये भी वन है, सिंगल होती है, ठीक है। फिर यहाँ पर ये कानों के पीछे आप कह सकते हैं, दोनों साइड के कानों के पीछे ये जो बोन मौजूद होती है इसे टेम्पोरल बोन कहा जाता है और ये भी दोनों साइड पर होंगी तो ये दो आ जाती हैं, ठीक है। फिर ये दो जो बोन्स हैं ये थोड़ी ट्रिकी हैं, ये यहाँ पर आपको skull के अंदर साइड पर नज़र नहीं आएंगी क्योंकि ये skull के अंदर मौजूद होती है। ये जो स्फिनाइड बोन होती है ये skull के अंदर इस तरीके से एक मिडल रीजन बना रही होती है, इसके ऊपर ब्रेन सेटल होता है, ठीक है। इस तरीके से एक मिडल रीजन बना रही होती है। एनिमेशन में आपको क्लियर हो जाएगा, हो जाएगी ये सारी चीज़। सो यहाँ पर इस तरीके से सेंटर में मौजूद होती है। सो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, आंखों के पीछे सेंटर में मौजूद मौजूद होती है, इसके ऊपर ब्रेन सेटल होता है। सो ये आ, आ जाती है स्फिनॉइड और ये सिंगल बोन होती है, और इसी तरीके से एथमॉइड बोन भी यहाँ पर मौजूद होती है, ठीक है, और ये भी सिंगल और ये सेंटर में होती है, यानी ये सेंटर में इस तरीके से छोटी सी बोन होती है, इसे एथमॉइड बोन कहा जाता है। और ये भी इसकी नंबरिंग भी अगर हम करें तो ये भी सिंगल बोन होती है। और एथमॉइड बोन के अंदर छोटे छोटे पोर्स होते हैं जहाँ से ऑल्फैक्टरी बल्ब की जो नर्व्स हैं ना वो नोज़ में इंटर हो रही होती हैं, ठीक है, और आप जानते हैं उसकी सेंसेशन को। सो यहाँ पर अब हम गिनते हैं, इथमॉइड एक आ गई, ये दो आ गई, ये तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, टोटल आठ बोन क्रेनियम के अंदर आपको देखने को मिलेंगी, जिन्हें यहाँ पर मैंने लेबल कर लिया। ओके, अब हम फेशियल बोन की तरफ चलते हैं, यानी बोन का जो skull का जो सामने वाला रीजन है उसके अंदर कौन कौन सी बोन्स मौजूद हैं और उनकी नंबरिंग भी देख लेते हैं। सो फेशियल रीजन में आपको चौदह बोन्स देखने को मिलेंगी। आ, इसको डायग्रामेटिकली देख लेते हैं कौन कौन सी बोन्स हैं और उनकी नंबरिंग देख लेते हैं। सबसे पहले ये आंखों के दरमियान पीछे जाके ना साइडों पर बोन होती है, छोटी छोटी दोनों साइड पर मौजूद होगी, इसे लेक्रिमल बोन कहा जाता है। और यहाँ इसके ऊपर ही लेक्रिमल ग्लैंड जहाँ से जो आंसू है ना वो प्रोड्यूस होते हैं वो मौजूद होते हैं। सो यहाँ पर अंदर जाके ना पीछे जाके अंदर मौजूद होती है ये बोन। सो ये आ जाती है लेक्रिमल, ठीक है। सो इसकी नंबरिंग क्योंकि दो आंखें हैं दोनों आंखों में मौजूद होगी, सो दो आ जाती है। फिर आ जाती है ये नेज़ल बोन, ये यहाँ पर जहाँ से नाक स्टार्ट होती है यहाँ इस रीजन में मौजूद होती है। सो ये भी दो हैं, दोनों साइड पर मौजूद हैं, यहाँ सेंटर से सेपरेट है। सो नेज़ल बोन भी दो नंबरिंग हम दे देंगे, ठीक है। फिर पैलेटाइन बोन आ जाती है नोज़ के अंदर जाकर, पैलेटाइन यानी पैलेट जो हमारा तालू है ना उससे ऊपर जाकर ये बोन आ जाती है, इसे पैलेटाइन बोन कहा जाता है। और इसकी नंबरिंग भी दो है, दोनों साइड पर मौजूद है। यहाँ पर मैं आपको इस तरीके से रेड करके दिखा देता हूँ, क्लियर हो गया, ओके। फिर पैलेटाइन के बोन के नीचे भी एक बोन मौजूद होती है, ठीक है, जिसे इंफीरियर नेज़ल कॉन्चा कहा जाता है। ये भी दोनों साइड पर मौजूद है, तो दो ये भी आ जाती हैं, ठीक है। यहाँ से आपको नज़र नहीं आएंगी, ये काफ़ी अंदर करके होती हैं, ठीक है, ढांचे की, क्योंकि ये आगे कार्टिलेज वाला जो पोर्शन है ये डिज़ोल्व जल्दी हो जाता है, सो हड्डियाँ आपको नज़र आती हैं, सो वहाँ पर आपको डीप डाउन ये नज़र आएगी। एनिमेशन से आपको क्लियरिफाई हो जाएगा मज़ीद। फिर ये जो दांतों के ऊपर वाला सामने सामने का जो जबड़ा है ना, इसे मैक्सिला कहा जाता है, और ये ये भी दो होती है, यहाँ सेंटर से ये अलग होता है, ठीक है, ये भी दो बोन से मिलकर बना होता है। ये वाला सारा रीजन आपको नज़र आएगा। फिर ये वाला जो नीचे वाला जबड़ा है ना, ये सिंगल बोन है, ठीक है, ये सिंगल बोन है, इसे मैंडिबल कहा जाता है, ये सिंगल है, क्लियर हो गया, ओके। फिर यहाँ पर नाक में एक सेंटर में सीधी बोन भी होती है, इसे वोमर कहा जाता है, और ये भी सिंगल होती है, यानी नाक में आपको पीछे सीधी सी एक बोन नज़र आएगी, इसे वोमर कहा जाता है, सिंगल होती है ये। और ये चीक के पीछे जो हड्डी है ना, यहाँ पर आप अगर फील करें तो आपको नज़र आएगी, तो इसे जाइगोमेटिक बोन कहा जाता है और ये दोनों साइड पर मौजूद होती हैं, इसलिए इसे दो की नंबरिंग देंगे। अब हम काउंट करते हैं फेशियल बोन को। दो लैक्रिमल आ गई, दो नेज़ल आ गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है, फोर्टीन टोटल बोन्स आ जाती हैं, जिसमें लैक्रिमल आ जाती हैं जो आंखों के पीछे मौजूद होती हैं, नेज़ल नाक को बनाने वाली बोन्स होती हैं, पैलेटाइन पैलेट के ऊपर मौजूद होती है, इंफीरियर नेज़ल कॉन्चर नाक के पीछे दो बोन्स मौजूद होती हैं, और मैक्सिला आपका ऊपर वाला जो जबड़ा है इसकी दो बोन्स होती हैं, मैंडिबल नीचे वाला जो जबड़ा बना रही होती है ये बोन होती है, वोमर नाक के पीछे एक सीधी सी बोन होती है उसे वोमर बोन कहा जाता है, और फिर जाइगोमेटिक जो आपकी चीक्स बना रही होती हैं जाइगोमेटिक बोन्स आ जाती हैं। क्लियर हो गया? ओके, अब हम ईयर की बोन्स को देखते हैं। ओके, हमारा जो ईयर है उसका जो मिडल पोर्शन है जिसे मिडल ईयर कहा जाता है, वहाँ पर तीन बोन्स, छोटी छोटी बोन्स मौजूद होती हैं। उसमें जो सबसे पहली बोन होती है उसे मेलियस कहा जाता है, फिर सेकंड बोन इस तरीके से अरेंज होती है इसे इनकस कहा जाता है, और तीसरी जो बोन होती है उसे स्टेपीज कहा जाता है या स्टेप्स कहा जाता है। ठीक है, ये वाली जो बोन होती है ये सबसे छोटी बोन है हमारी बॉडी के अंदर। सो ये आपको अगर एम सी क्यूज़ में आता है तो आपने याद रखना है कि हमारी बॉडी की सबसे छोटी बोन कौन सी है, स्टेपीज़ है या स्टेप्स है। आप प्रोनाउंसिएशन देख लें, ठीक है। सो ये सबसे स्मॉलेस्ट बोन है। सो अगर आपको यहाँ पर मैं इमेज दिखाऊं तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा ये बोन्स कितनी छोटी हैं। क्लियर हो गया? ओके, क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर दो कान मौजूद हैं, ठीक है, skull में, तो दोनों साइड पे ये इंकस मेलियस एक है, सॉरी दोनों साइड पर कान मौजूद है, तो दोनों साइड पर ये बोन होगी। सो दो ये आ गई, दो इनकस आ गई, दो स्टेपीज आ गई, ठीक है। सो टोटल सिक्स बोन्स आपके कान के अंदर मौजूद होती हैं। अब हम एक एनिमेशन देखते हैं जिसमें आपको skull की हर एक बोन का फंक्शन और उसकी लोकेशन मज़ीद क्लेरिफाई हो जाएगी।
Skull यानी कि इंसानी खोपड़ी हमारी बॉडी का वो इम्पोर्टेंट पार्ट है जो ब्रेन और ब्रेन की लेयर्स यानी कि मेनिंजीज को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। हमारा skull बहुत सी बोन से मिलकर बना होता है। ये है मैक्सिला बोन जो कि हमारा अपर जा बनाती है। मैक्सिला बोन चीविंग, स्माइलिंग और स्पीकिंग वगैरह में हेल्प करवाती है और ये हमारे फेस की मेजर बोन है। ये टू नेजल बोन्स हैं जो स्मॉल और फ्लैट होती हैं। ये हमारे नोज़ की दोनों साइड्स पर प्रेजेंट होती हैं और नोज़ को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं। ये हैं टू जाइगोमेटिक बोन्स जो हमारी चीक्स के नीचे प्रेजेंट होती हैं। जाइगोमेटिक बोन्स हमारी चीक्स को प्रोटेक्ट करती हैं। ये हैं टू लैक्रिमल बोन्स जो कि नेजल बोन्स के पीछे प्रेजेंट होती हैं। लैक्रिमल बोन्स लैक्रिमल सिस्टम का पार्ट हैं जो कि हमारी बॉडी में टीयर्स को प्रोड्यूस करवाता है। Palatine bones two L shaped bones होती हैं जो कि आई सॉकेट का लोअर पोर्शन बनाती हैं। मैंडिबल एक सिंगल बोन है जो कि लोअर जा बनाती है। ये हमारे skull की वो वाहिद बोन है जो मूव भी कर सकती है।
ये हैं टेम्पोरल बोन्स जो कि हेड के दोनों साइड्स पर प्रेजेंट होती हैं। ये एयर और उसमें प्रेजेंट स्ट्रक्चर्स और नर्व्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं। ये हैं पैराइटल बोन्स जो कि skull का रूफ यानी छत बनाती हैं। पैराइटल बोन्स अपने नीचे प्रेजेंट स्ट्रक्चर्स को प्रोटेक्ट करती हैं। ये है ऑसिपिटल बोन जो कि हेड का बैक बनाती है और ये skull की बेस का पार्ट है। ऑसिपिटल बोन अनपेयर्ड बोन है। फ्रंटल बोन फोरहेड की बोन है। फ्रंटल बोन ऑर्बिटल कैविटीज का पार्ट भी बनाती है। फ्रंटल बोन का प्राइमरी फंक्शन ब्रेन और हेड के स्ट्रक्चर्स को सपोर्ट प्रोवाइड करना है। वोमर बोन एक थिन और फ्लैट बोन है, जो कि हार्ड पैलेट से अपवर्ड एक्सटेंड हुई होती है। Inferior nasal concha two scroll shaped bones हैं, जो कि नेजल कैविटी का लेटरल पार्ट बनाती हैं। ये बोन्स नेजल कैविटी का सरफेस एरिया भी इंक्रीज करवाती हैं। इथमॉइड बोन्स skull की बेस का अगला पार्ट बनाती हैं। इथमॉइड बोन्स ऑर्बिटल कैविटी बनाने में भी हेल्प करती हैं। ऑर्बिटल कैविटी वो कैविटी है जिसमें हमारी आईज प्रेजेंट होती हैं। ये है स्फेनॉइड बोन जो कि हमारे skull की बेस का मिडल पार्ट बनाती है। स्फेनॉइड बोन्स क्रैनियल बोन्स और फेशियल बोन्स को आपस में लिंक करवाती हैं।
सो होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।